यह दोस्तों आज हम सीखने वाले कि किस तरीके से आप अपने Facebook का password कैसे change कर सकते हैं बिल्कूल easy size step है चले आपको दिखाते हैं कि आप किस तरीके से changes कर सकते हैं सबसे पहले Facebook का password होता है इसका change करने का दो region होता है पहला region होता है कि बहुत ज्यादा time तक हमारे password अगर रहते हैं तो problem होने लगती है या तो हमें बार बार इसको एक बार activate करने के लिए कि कोई भी access ना कर सके या कोई hack ना कर सके इसलिए password चेंज करते हैं लेकिन बहुत लोग नहीं जानते हैं कि किस तरीके से हम password को change कर सकते हैं कैसे setting करेंगे password को change करने के लिए किस option में जाएंगे तो complete आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में तो आप वीडियो को complete देखिएगा इसकी बिल्कुल मत करें क्योंकि अगर आप skip करेंगे तो आपक आगे चलकर दिक्कत हो सकती है तो चली हम start करते हैं और आपको complete बताते हैं कि आप कैसे change कर सकते हैं सबसे पहले आपको facebook app में जाना है जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे facebook app है हमने यहाँ पे open कर लिया हुआ है अब आपको open करने के बाद आपको क्या करना है क आप यहाँ पे जैसे ऐसे यहाँ पर तरीके से यहाँ पर क्लिक कर देना है यहाँ पर production लिए मिलेगे आप देख सकते हिसे आपको कर देना है क्लिक है और यहां पर देखे एक का activities का उप्सर् outward and security का और है account वाले वाले प्सर्ण में इस पर बस आपको कर देना है इस सबसे जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर देखें बहुत सारे यहां पर ऑप्षन आ गए हैं आपकी मोबाइल कहां पर एक्सेस इह कहां पर लॉगिन हैं सारे complete यहां पर आपके यहां से Forces आ गई हैं अब चली आपको change कैसे करना है change करने के लिए आपको scroll करना है और scroll करने के बाद यहां पे देखे एक option आपको देखने के लिए मिल रहा है login, login के साथ यहां पे लिखा change password बस आपको change password पे कर देना है click, आप जैसे यहां पे change password पे click करेंगे तो यहां पे लिखा हुआ है current password, new password, retype new password, इसका मतलब क्या होता है current password का मतलब है कि आपका जो old वाला password था इसके अंदर आपको इंडर करना है तभी आपका new वाला generate होगा अगर नहीं होता है तो यहाँ पे दिखे आपको एक forget का नीचे blue line दिख रही है बस आपको forget पे click कर देंगे तो आपका यहाँ पे जो भी होगा SMS जाएगा mobile number पे और बिल्कूल easy तरीके से forget हो जाएगा लेकिन हम forget नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पहले से पता है जो हमारा password है तो हम यहाँ पे back करते हैं और back करने के बाद चली current password में जो हमारा old वाला password है इसको हम यहाँ से type करते हैं और यहाँ पे चली हम type करते हैं देखे इसमें बहुत अच्छा security provide कर दिया गया है कि आप अपने password को देख नहीं सकते हैं यह सबसे अच्छा है पहले क्या होता था कि आप so करकर देख सकते थे password को लेकिन इसको क्या कर दिया गया है facebook इसको हटा दिया है तो यहाँ पे आपको complete यहाँ पे password को इंटर करना है तो चल दिखाने वाले हैं तो यहाँ पे वेट कर लीजिए आप तो दोस्तों यहाँ पे हमने password अपना जो है इंटर कर लिया हुआ है अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं कि इसके अंदर जो भी और सारे password है यानि जो आप new बनाना चाहते है password अब आपको new password पे क्लिक करकर आपको password बनाना है चली हम password को बनाते हैं तो यहाँ पे same process है आपको password बनाने के लिए चली आपको पहले हम password बनाते हैं उसके बाद आपको आगे वाले option में क्या करना है बताते हैं तो दोस्तों यहाँ पे हमने password अपना बना लिया हुआ है अब यहाँ पे लिखा है retype new password करने का मतलब जो आप उपर अभी password new बनाये हैं इसी को फीट से एक बार टाइप करना होगा जिसे पता चल सके कि आप जो password डाले हैं same होई है या नहीं तो चली यहाँ पे हम password same होई ड तो दोस्तों यहाँ पे finally हमने दोनों password current password new password और retype password यह सारे हमने फिल कर लिए हैं बस अब आपको क्या करना है कि update password पे click कर देना है आप जैसे update password पे click करेंगे तो यहाँ पे आपका जो page होगा एक बार reload होगा और यहाँ पे देखिए कुछ आपसना रहे है password change यहाँ पे देखिए पहला आपसना देरा review other device और यहाँ पे देरा stay login in तो आपको stay login पे click कर देना और continue कर देना है आप जैसे यहाँ पे continue करेंगे तो आपकी जितने devices रहेंगे सारे लगाउट हो जाएंगे और आपका इसमें login हो जाएगा बस आपको क्या करना है कि back आना ह कि एक बार refresh कर देना है आप जैसे यहाँ पे एक बार अपने page को refresh करेंगे तो आपका बिल्कूल easy तरीके से password change हो जाएगा तो I hope आपको complete समझ में आ गया होगा कि कि तरीके से अपने password को हम कैसे जाकर check कर सकते हैं change कर सकते हैं और भी बहुत सारे इसमें option को आप active कर सकते हैं तो आपको complete समझ में आ गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करें चैनल पे नए तो चैनल को subscribe करें और bell notification को on करें क्यूंकि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे